नमस्कार जी मेरा नाह में जंचल स्वागत करता हूँ मैं आपका आज के इस एक और नए व्लोग में आज के इस व्लोग में हम बात करने वाले है कि केसे आप जो है ORVM को electrically adjust कर सकते हैं अगर manualी रहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है आप manualी हाथ सही adjust कर सकते हैं बट अगर आपके पास electrical adjustment है तो आप केसे adjustment कर सकते हैं उस चीज़ के आज हम बात करने वाले है फिलाल हमारे पास जो गाड़ी है वो है क्रेटा और क्रेटा में S variant यह जो है गाड़ी है बट इसके उपर जो है आपको SX और SX optional में auto foldable भी मिल जाते हैं फिलाल यहाँ पर auto foldable तो नहीं है बट auto adjustable जो है यहाँ पर मिल जाते हैं तो केसे adjust करते हैं उन चीज़ के बारे में हम बात कर लेते हैं सबसे पहले मैं आपको बतातू हूँ कि driver side यह जो door panel है यहाँ पर आपको मेंदी तीन चीज़े देखने के लिए मिलती है जहाँ पर all for power windows के controls मिल जाता है उसी के नीचे child lock का option मिल जाता है और उसके बाद उपर यहाँ पर आपको all for door lock और unlock का option मिलता है इसे के उपर हम बात करें तो यह बात आती है ORVM को control करने की ORVM के controls फिलाहल आप यहाँ पर देखेंगे तो proper knob नहीं मिलती है बड़ यहाँ पर button switches मिलती है जिससे के दुरूब आप इसको control करते है तो मैं आपको थोड़ा साब पीछे लागे बता देता हूँ कि आपको यहाँ पर यह बटन देखने के लिए मिलेगी यह left hand side यानि की वो co driver के side का और right hand side यानि की driver side का आपको switch मिलता है जब आप right hand side रखेंगे तो आप right hand side के ORVM को adjust करेंगे और आप जब left hand side रखेंगे तो left hand side के ORVM को जब आप control करेंगे तो फिलाल मैं आपको right hand side में बता देता हूँ जब हम इसको राइट हेंड साइड करते हैं और आप इस बटन को इस बटन को जब आप राइट करेंगे तो आप देखिए महापर किस तरीके से वो राइट में जाएगा यह देखिए आप जब उसको पूछ करेंगे तो राइट हेंड साइड में जा रहा है हाँ यहाँ पर अगर नॉब दी आती प्रोपर तो उससे थोड़ा सा और ज़्यादा हेंडी हो जाता है बट हाँ कुछ इस टाइप से आपको जो है इलेक्ट्रिकली एड़स्टेबल देखने के लिए मिलेगा अब हम बात करें इसके और चीजों की यहाँ पर टेक्श्चर वग्यरा की तो वो चीजें सारी इसकी पूरी डिटेल्स मैंने एक वीडियो में बताईए तो यानि कि इसका मैंने क्रेटा एस वीरेंट का इस पर्टिकलर गाड़ी का वीडियो डाला वाए तो आप चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं और आपको ये वीडियो इंफर्मेटिव लगा हो अच्छा लगा हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें इसके साथ इंस्टा पर फोलो करना चाहे तो आप इंस्टा आईडी आ रही होगी वहाँ पर आप मुझे जाकर फोलो कर सकते हैं तो इस वीडियो में यही तक आप अगर बाइक चलाते हैं तो प्लीज हेलमेट जरूर पेने कार चलाते हैं तो सीट बिल जरूर जरूर लगाएं इसके साथ बाबाए